Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, न्यू प्रैक्टिस सेट का ये चौबीसवां प्रैक्टिस सेट है। M P work two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and all physical education competition exam के लिए डेली बेसिस में मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ। मेरे साथ जुड़े रहिए और थियोरी सेशन देखने के लिए चैनल की Playlist में जाइए और टॉपिक वाइज सभी थ्योरी सेशन पढ़ाए गए हैं। तो दोस्तों, यूथ कंपटीशन का आप बोल रहे थे कि प्रैक्टिस कराइए, तो इससे सेशन के पूरा होते ही मैं यूथ कंपटीशन का पूरा कराऊंगी। और आपका जो डिमांड है कि पांच ऑप्शन वाले क्वेश्चंस कराइए, तो जैसे ही B P S C T R E four का जो नोटिफिकेशन निकलता है, फॉर्म अप्लाई होता है, उसके जस्ट बाद से मैं पांच ऑप्शन स्टार्ट कर दूंगी। आप टेंशन न लीजिए, बस डेली बेसिस से जुड़े रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, एचिलिस टेंडनाइटिस के प्रभाव को कम करने से क्या मजबूत होता है? तो दोस्तों, एचिलिस टेंडन होता क्या है? ये हमारे एड़ी के पास, पैर के पीछे, ठीक है, एड़ी के पास की जो टेंडन होती है उसे एचिलिस टेंडन कहते हैं। और एक सामान्य स्थिति है जो एड़ी के पास पैर के पीछे दर्द का कारण बनती है। और एचिलिस टेंडन जो है शरीर में सबसे बड़ा टेंडन होता है, याद रखिएगा। अगर क्वेश्चन पूछ दिया कि शरीर में सबसे बड़ा टेंडन कौन है, तो एचिलिस टेंडन जो एड़ी के पास होती है। यह शरीर के दो प्रमुख पिंडलियों की मांसपेशियों कॉफ मसल्स को एड़ी की हड्डी से जोड़ता है, याद रखिएगा। एचिलिस टेंडनाइटिस के प्रभाव को कम करने से पिंडलियों की मांसपेशियां यानी कि गैस्ट्रोनीमियस और सोलियस जो है वह मजबूत होता है। टेंडनाइटिस एक टेंडन यानी कि कंडरा की सूजन है जो चोट या बीमारी के लिए शरीर की प्राकृतिक प्रतिक्रिया है, एवं अक्सर सूजन, दर्द व जलन का कारण बनती है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, जो पिंडली की मांसपेशियों को मजबूत करता है, यानी कि सोलियस और कॉफ मसल्स को, ये पिंडली की मांसपेशियां हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, ग्लाइकोजन योजक को किस कार्यकलाप में लाभकारी माना जाता है जिसमें प्रमुखतः शामिल होता है? तो दोस्तों, glycogen supplements are considered beneficial in which activity which mainly involve. तो दोस्तों, जैसा कि ग्लाइकोजन योजन यानी कि कार्बोहाइड्रेट लोडिंग भी इसको कहा जाता है, यह व्यक्ति को कम थकान के साथ ऊर्जा प्रदान करता है जो सारी गतिविधियों के लिए, फिजिकल एक्टिविटीज़ के लिए आवश्यक होता है। यह एथलीटों के लिए सबसे लाभकारी माना जाता है। इसमें प्रमुखतः सहिष्णुता यानी एंडोरेंस यानी सहनशीलता शामिल होता है। तो सहनशीलता यहाँ पे एंडोरेंस आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, वॉलीबॉल का सर्विस क्षेत्र कितना लंबा होता है? तो वॉलीबॉल जो ग्राउंड की लंबाई चौड़ाई होती है अठारह गुणे नौ ही होती है। तो चौड़ाई जो अठारह गुणे नौ होती है, इन लाइन के बाहर से जो नौ मीटर का एरिया होता है वो सर्विस क्षेत्र होता है। तो यहाँ पे नौ मीटर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर है, सार्कोप्लाज्म में पाया जाता है। सार्कोप्लाज्म किसमें पाया जाता है दोस्तों? सार्कोप्लाज्म यानी कि जो सार्कोप्लाज्म जो कोशिका जो मांसपेशी तंतु होती है, मांसपेशी तंतु यानी फाइबर, जैसे red muscle fibre, white muscle fibre, दो प्रकार के फाइबर होते हैं मसल्स में। तो ये सार्कोप्लाज्म जो है मांसपेशी तंतु यानी मसल्स फाइबर के अंदर जो पदार्थ यानी गाढ़ा द्रव भरा रहता है उसे हम कहते हैं सार्कोप्लाज्म। तो मांसपेशी कोशिका में यानी कि आपका मसल सेल में भरा रहता है और मांसपेशी तंतु जिस झिल्ली से घिरा रहता है उसको सार्कोलेमा कहते हैं, याद रखिएगा। और संपूर्ण मांसपेशी जिससे घिरी रहती है उसको एपीमाइसियम। और मांसपेशी तंतुओं के समूह जो बंडल घिरे रहते हैं उसे हम कहते हैं पेरीमाइसियम। और एक मांसपेशी जिससे तंतु जिससे घिरी रहती है उसे हम कहते हैं एंडोमाइसियम। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ओलंपिक खेलों की आयोजन वर्ष और आयोजन स्थल का सही मेल कीजिए। तो दोस्तों आपको देखना है कि 1948 में कहाँ हुआ था दोस्तों? लंदन में, ठीक है। तो ए का क्या हो जाएगा? टू, ए का हो जाएगा टू। फिर आपका हो जाएगा 1980 कहाँ पे हुआ था? 1980 मास्को में हुआ था, ठीक है। तो बी का वन हो जाएगा। और उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न में हुआ था, तो सी का फोर हो जाएगा। एंड 1960 रोम में हुआ था, तो डी का थ्री हो जाएगा। तो two one four three, two one four three किसमें दिख रहा है? कौन सा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से किससे आयु को प्रतिस्थापित कर अधिकतम हृदय गति की गणना की जाती है? Which of the following is use to substitute age for the maximum heart rate. दोस्तों व्यायाम के दौरान आपका मैक्सिमम हार्ट रेट कितना होना चाहिए, तो इसको कहाँ किससे घटा करके या ज्ञात किया जाता है? तो 220 में से आयु को यदि आप घटाएंगे, अधिकतम हार्ट रेट यानी अधिकतम हृदय गति ज्ञात करने के लिए आयु को जितना आपका आयु हो रहा है, उम्र हो रहा है, उसको 220 में से घटा देंगे और जो आएगा वो अधिकतम हार्ट रेट होगा, ठीक है। जैसे कि किसी व्यक्ति की जो उम्र है कितना है, 45 वर्ष है, और अगर उसके उम्र को हम 220 में से घटाएंगे, ठीक है, 220 में से घटाएंगे 45 वर्ष, तो आएगा कितना, 175 वर्ष, यानी कि 175, यानी कि जो उसका व्यायाम करते समय जो प्रति मिनट हृदय गति या हार्ट रेट होगा वो अधिकतम होना चाहिए 175।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, ध्यानात्मक आसन है। What is meditative आसन? तो दोस्तों इसमें पद्मासन और वज्रासन, जैसे कि पद्मासन, वज्रासन, स्वास्तिकासन, ये सभी क्या है? सिद्धासन, ये ध्यानात्मक आसन है, जिसमें से पद्मासन को कमलासन भी बोला जाता है। एंड वज्रासन जो है एक अकेला ऐसा आसन है जिसे भोजन के बाद किया जाता जा सकता है, ठीक है, किया जाता है, खासकर दोपहर के भोजन के बाद, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है कि बॉक्सिंग पुरुष भार वर्ग का मिलान उनके शरीर के वजन से संबंधित सीमा के भीतर किया जाता है। तो दोस्तों सभी जैसे कि आ, कुश्ती हो गया, आपका बॉक्सिंग हो गया, ये सभी भार वर्ग वाले खिलाड़ी है। तो यहाँ पे वेल्टर वेट जो है चौंसठ से उनहत्तर, यानी कौन इसमें नीचे दी गई सूची में गलत मिलान को आपको चुनना है, जो गलत है सही है उसको नहीं। तो यहाँ पे वेल्टर वेट चौंसठ से उनहत्तर के जी होता है, सही है। मिडल वेट सत्तर से पचहत्तर के जी होता है, ये भी राइट है। हैवी वेट जो है आपका इक्यासी से इक्यानवे के जी होता है, यह भी राइट है। बट आपका जो लाइट वेट होता है वो बावन से छप्पन के जी नहीं होता है, लाइट वेट आपका संतावन से साठ के जी होता है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है वह सही नहीं है, गलत है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि योग चित्तवृत्ति च निरोधः किसकी परिभाषा है? अर्थात चित्त की वृत्तियों को रोकने या मन के आवेगों को नियंत्रित करना ही योग है। इस परिभाषा को दिया था योग सूत्र के रचनाकार महर्षि पतंजलि ने। ठीक है, महर्षि पतंजलि ने। महर्षि पतंजलि के अनुसार चित्त की वृत्तियों को चंचल होने से रोकना ही योग है। महर्षि वेदव्यास का कहना है कि योग समाधि है। एंड संपूर्णानंद का कहना है कि योग आध्यात्मिक कामधेनु है। एंड भगवत गीता में कहा गया है कि योग कर्म सुकौशलम, यानी कर्म करने की निपुणता ही योग है। इस प्रकार कई सारे परिभाषाएं दिए हैं लोग, जिसमें मैंने आपको योग वाले Playlist में जाइए, सभी थ्योरी सेशन योग से रिलेटेड वहाँ पे मिल जाएंगे, जो आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, उससे ज़्यादा नहीं पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, ऑक्सीजन लेना है, श्वास लेना है। तो दोस्तों श्वास लेना छोड़ना इसको प्राणायाम करते हैं, यानी कि श्वासों पर नियंत्रण करना ही प्राणायाम होता है। तो प्राणायाम के तीन घटक होते हैं, पूरक, कुंभक और रेचक। ठीक है, पूरक मतलब होता है श्वास को अंदर लेना, तो श्वास लेना क्या हो जाएगा? पूरक। फिर श्वास लेने के बाद कुछ देर तक श्वास को अंदर रोके रखना कुंभक कहा जाता है। फिर धीरे धीरे श्वास को बाहर छोड़ना रेचक कहा जाता है। कुंभक दो प्रकार का होता है, अंतः कुंभक और बाह्य कुंभक। श्वास को अंदर रोके रखना अंतः कुंभक, श्वास को बाहर छोड़कर रोके रखना बाह्य कुंभक कहलाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पुरुष भाले का लंबाई क्या है? The length of a men's spear, यहाँ पे स्पेयर नहीं होगा, जैवलिन होगा, ठीक है। तो जैवलिन क्या वजन लंबाई पूछा है दोस्तों, वजन तो आपका 800 ग्राम पुरुषों के लिए, 600 ग्राम महिलाओं के लिए होता है। यहाँ भाले की लंबाई पूछा है, तो भाले की लंबाई पुरुषों के लिए 260 से 270 सेंटीमीटर होता है, तो यहाँ पे 2.60 से 2.70 मीटर हो जाएगा। महिलाओं के लिए 220 से 230 सेंटीमीटर होता है, यानी कि दो टू पॉइंट टू जीरो से two point three zero metre महिलाओं के लिए। क्वेश्चन नंबर बारह है, 400 मीटर दौड़ से के लिए दूसरी लेन का स्ट्राइकर क्या होता है? तो दोस्तों 400 मीटर दौड़ के लिए दूसरी लेन का, फर्स्ट लेग का, लेग का जो स्ट्राइकर होता है जीरो जीरो होगा, ठीक है। फर्स्ट का क्या होगा? जीरो जीरो, एंड सेकेंड का आप हो जाएगा seven point zero four. Second का क्या हो जाएगा? Seven point zero four. And यानी कि फुल स्ट्राइकर 400 मीटर होता है और हाफ स्ट्राइकर 200 मीटर होता है। फुल स्ट्राइकर में आपका निकालने का सूत्र होता है W N minus one, W N minus one minus ten two pi. तो यहाँ पे आपका सेकेंड जो लेन है उसका स्ट्राइकर हो जाएगा सेवन पॉइंट जीरो फोर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों एक मैंने ट्रिक बताया हुआ था आपको कि अगर 400 मीटर का फुल स्ट्राइकर का जो लेन होता है, दूसरा लेन तीसरा लेन का जो स्ट्राइकर होगा कितना होगा उसको ज्ञात करने के लिए, जैसे कि आप सबको पता है कि फर्स्ट लेन का जो स्ट्राइकर होता है जीरो जीरो मीटर होता है, सेकेंड लेन का जो होता है seven point zero four metre होता है। अब आगे आपको ज्ञात करना है तीसरा चौथा पाँचवा का, तो सेवन पॉइंट जीरो सभी में आप सेवन पॉइंट सिक्स सेवन जोड़ते जाएंगे, आपको आता जाएगा। आप एथलेटिक्स के उस वीडियो को देख लीजिए, उसमें मैंने ट्रिक बताया हुआ है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, लंबी कूद के गिरने का परिक्षेत्र होता है, the area of fall in long jump. जो लैंडिंग एरिया होता है लॉन्ग जंप का, जैसे कि लॉन्ग जंप आप जानते हैं कि इस तरह का होता है, ठीक है, और इसमें ये आपका रनवे होता है, यहाँ पे आपका टेक ऑफ बोर्ड होता है और प्लास्टिक साइन इंडिकेटर बोर्ड होता है। यहाँ पे दौड़ते हुए जाएगा बंदा, ठीक है, तो जो आपका ये लैंडिंग एरिया होता है ये कितने मीटर का होता है, कितना होता है? तो यह दोस्तों होता है नौ गुणे two point seven five metre, ठीक है। नौ मीटर आपका हो जाएगा, नौ मीटर क्या हो जाएगा आपका लेंथ हो जाएगा and two point seven five metre आपका चौड़ाई हो जाएगा, ठीक है। और इसकी जो आपका जो इसकी इसमें आपका होता है plastic sign indicator board and take off board. तो इसकी जो रनवे होती है चालीस से पैंतालीस मीटर होती है और रनवे की चौड़ाई वन पॉइंट टू टू से one point two five metre होता है और इसमें कूदने के लिए अधिकतम जो समय होता है एक मिनट का होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि सौ मीटर महिला बाधा दौड़ की ऊंचाई कितनी होती है? तो दोस्तों सौ मीटर महिला के लिए एक सौ दस मीटर पुरुष के लिए होता है और चार सौ मीटर महिला पुरुष दोनों के लिए होता है। सौ मीटर महिला बाधा दौड़ के लिए जो आपका ऊंचाई होता है बाधा की वो होता है zero point eight four zero metre, zero point eight four metre सौ मीटर के लिए एंड एक सौ दस मीटर के लिए one point zero six seven metre और चार सौ मीटर पुरुष के लिए इसकी ऊंचाई होती है बाधा की zero point nine one four metre और चार सौ मीटर महिला के लिए zero point seven six two metre. Question number पंद्रह है कि पुरुष एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ के लिए बाधाओं की ऊंचाई कितनी होती है? The height of hurdles for men's one hundred ten metre hurdles, तो दोस्तों वो होता है आपका one point zero six seven metre, one point zero six seven metre, एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ के लिए बाधा की ऊंचाई। क्वेश्चन नंबर सोलह है, क्रिकेट मैच में कितने अंपायर होते हैं? How many umpire are there in a cricket match? तो दोस्तों क्रिकेट मैच में कितने अंपायर होते हैं? तो क्रिकेट मैच में जो है अंपायर होते हैं चार। कितने होते हैं? चार अंपायर होते हैं। वैसे मुख्य रूप से दो होते हैं, लेकिन पूरा मिला करके चार होते हैं। इसमें से दो अंपायर मैदान यानी फील्ड में होते हैं मौजूद और एक अंपायर मैदान के बाहर टीवी स्क्रीन पे थर्ड अंपायर होता है और एक रिजर्व अंपायर होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि लिबरो किस खेल में पाया जाता है? तो आप सबको पता है कि यह वॉलीबॉल में पाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर अठारह है कि धावक ट्रैक में दौड़ते समय मोड़ पर बाईं ओर क्यों झुकता है? Who does runner lean to the left at a turn while running on the track? तो दोस्तों वो होता है दो बल कार्य करते हैं, एक अंदर की तरफ एक बाहर की तरफ। जो अंदर की तरफ बल कार्य करता है उसको हम अभिकेंद्रीय यानी सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। जो बाहर की तरफ कार्य करता है उसके हम सेंट्रीफ्यूगल यानी कि अपकेंद्रीय फोर्स कहते हैं। तो धावक ट्रैक में दौड़ते समय मोड़ पर बाईं ओर क्यों झुकता है? तो अभिकेंद्रीय बल के कारण। अभिकेंद्रीय बल यानी कि सेंट्रीपिटल फोर्स जो अंदर की तरफ लगता है, सेंट्रीपिटल फोर्स जो अंदर की तरफ लगता है, और सेंट्रीफ्यूगल जो अपकेंद्रीय बल होता है वो बाहर की तरफ लगता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि अभिनव बिंद्रा ने बीजिंग ओलंपिक में शूटिंग के किस इवेंट में स्वर्ण पदक जीता था? तो दोस्तों आप सबको पता है बीजिंग ओलंपिक 2008 में अभिनव बिंद्रा ने 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीता था। व्यक्तिगत इस स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले ये प्रथम व्यक्ति बने हुए थे। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2024 पेरिस फ्रांस ओलंपिक में 10 मीटर एयर राइफल में मनु भाकर ने कांस्य पदक जीता है एंड डबल्स में भी जीता है, यानी दो कांस्य पदक जीतने वाली ये प्रथम भारतीय महिला बनी। एक ही ओलंपिक में दो दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है मनु भाकर। और ओलंपिक में निशानेबाजी में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला भी बनी है। क्वेश्चन नंबर बीस है, हॉकी खेल में मैच प्रारंभ होता है। तो दोस्तों हॉकी खेल में पहले बैक पास से होता था, अब सेंटर पास से शुरू होता है। जैसे कि हॉकी खेल जो है आ, अब सेंटर पास से होता है, जैसे कि फुटबॉल किक ऑफ से शुरू होता है, हॉकी सेंटर पास से, and badminton, table tennis, volleyball service से, बास्केटबॉल जंप बॉल से, एंड कबड्डी रेडर द्वारा रेड देने पर, हैंडबॉल जो है थ्रो ऑफ से शुरू होता है, कुश्ती हाथ मिलाकर, and water polo swim off से शुरू होता है। तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, स्ट्रेंथ एंडोरेंस में सुधार के लिए किस प्रशिक्षण का प्रयोग किया जाता है? Which training is use to improve strength endurance? तो शक्ति सहनशीलता यानी स्ट्रेंथ एंडोरेंस विकसित करता है सर्किट ट्रेनिंग, जो आपका एक गोलाकार प्रशिक्षण होता है, ठीक है, एक गोलाकार प्रशिक्षण होता है जिसमें अलग-अलग एक्टिविटीज़ कराई जाती है हर एक को बारी-बारी से। तो इसमें स्ट्रेंथ एंडोरेंस डेवलप होता है। उन्नीस सौ सत्तावन में गोस्टा होमलर ने इसको, सॉरी दोस्तों, एडमसन मॉर्गन ने इसको खोजा था। गोस्टा होमलर ने तो सर फार्टलेक ट्रेनिंग मेथड की खोज किया था, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर बाईस है कि चार गुणे सौ मीटर रिले दौड़ में किसी टीम के एथलीट द्वारा प्रथम फाउल स्टार्ट किया जाता है, उसके पश्चात अन्य टीम का एक एथलीट दूसरा फाउल स्टार्ट करता है, तो क्या निर्णय लिया जाएगा? दोस्तों ऐसे कंडीशन में जो निर्णय लिया जाएगा वह यह लिया जाएगा कि जो दूसरा फाउल किया हुआ है, दूसरा फाउल स्टार्ट करने वाली टीम को आउट करेंगे। ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, वॉलीबॉल खेल में टेक्निकल टाइम आउट का समय कितना होता है? तो दोस्तों जैसे कि वॉलीबॉल खेल में एक टीम को एक सेट में दो टाइम आउट तीस सेकेंड, तीस तीस सेकेंड का मिलते हैं, जो खेल रुकने और सर्विस ब्रेक होने पर दिया जाता है। जबकि टेक्निकल टाइम आउट जो है खिलाड़ी टेक्निकल टाइम आउट साठ सेकेंड का होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, शरीर का सबसे मजबूत स्नायु कौन होता है? The strongest muscles in the body. सबसे मजबूत मसल्स हमारे जो निचले जबड़े का जो हड्डी होता है, मैंडिबल हड्डी, वो सबसे मजबूत हड्डी होता है हमारे शरीर का। और जो उस पर चढ़ा हुआ, निचले जबड़े पर चढ़ा हुआ मसेटर मसल्स होता है, वो हमारे शरीर की सबसे मजबूत मसल्स होती है। तो यहाँ पे मसेटर मसल्स दिया नहीं है, उसकी अनुपस्थिति में यहाँ रेक्टस फेमोरिस जो क्वाड्रिसेप्स मसल्स जांघ के सामने वाली मसल्स का भाग होता है, क्वाड्रिसेप्स मसल चार पेशियों से मिलकर बना होता है, rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis, जो पैर को फैलाने और जांघ को और हिप को मोड़ने में काम आता है। और उसके जांघ के जस्ट पीछे हेमस्ट्रिंग मसल्स होती है, जो तीन मसल्स ग्रुप से बनी होती है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडिनियस, ये घुटने को मोड़ने में काम आती हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, फेफड़ों की कुल वायु क्षमता कितनी होती है? The total air capacity of the lungs. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि वाइटल कैपेसिटी जो होती है वो छियालीस सौ एम एल होती है, ठीक है। एंड जो रेसिड्यूअल एयर होती है, अवशिष्ट आयु, जो श्वास छोड़ने के बाद, पूरी श्वास लेकर छोड़ने के बाद जो वायु बच जाती है उसको हम अवशिष्ट वायु कहते हैं, जो बारह सौ एम एल होता है, ठीक है, जो बारह सौ एम एल होता है। इन दोनों को जोड़ने पर आपका आ जाएगा अंठावन सौ एम एल, यानी कि पाँच दशमलव आठ लीटर। तो टोटल लंग कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है वाइटल कैपेसिटी गुणे अवशिष्ट आयु यानी कि रेसिड्यूअल एयर। तो जो हमारा फेफड़ों की कुल वायु क्षमता होती है पाँच दशमलव आठ लीटर होती है। तो यहाँ से इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर होगा। जैसे कि वाइटल कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है टाइडल वॉल्यूम, जो सामान्य दशा में हम श्वास अंदर और बाहर लेते हैं उसे टाइडल वॉल्यूम कहते हैं, जिसका मान होता है पाँच सौ एम एल। तो वाइटल कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है tidal volume plus complementary air plus supplementary air. Tidal volume पाँच सौ एम एल और कम्प्लीमेंट्री एयर सामान्य श्वास के बाद पूरी शक्ति से वा, वायु को और जोर से श्वास लेकर फेफड़ों में लिया जाए तो उसे हम कम्प्लीमेंट्री एयर कहते हैं, जिसका मान तीन सौ तीन हज़ार एम एल होता है। फिर होता है सप्लीमेंट्री एयर, गहरे श्वास द्वारा वायु को बाहर निकालना, एक्सपायरेशन करना सप्लीमेंट्री एयर होता है, जिसका मान ग्यारह सौ एम एल होता है। इस प्रकार तीनों को जोड़ने के बाद छियालीस सौ एम एल आता है। अब छियालीस सौ एम एल जो वाइटल कैपेसिटी हुआ, उसमें अगर हम जो पूरे बल के साथ एक्सपायरेशन बाह्य शोषण के पश्चात जो बची हुई फेफड़ों में हवा होती है उसे हम रेसिड्यूअल एयर यानी अवशिष्ट वायु कहते हैं, उसको हम जोड़ देंगे जिसका मान बारह सौ होता है, तो वाइटल कैपेसिटी छियालीस सौ एम एल हुआ और अवशिष्ट आयु यानी रेसिड्यूअल एयर बारह सौ एम एल। कुल फेफड़ों की क्षमता कितना हुआ? पाँच दशमलव आठ लीटर, अंठावन सौ एम एल। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, रक्त का कार्य है, the functions of ball blood. दोस्तों ऑक्सीजन की आपूर्ति भी करता है, जो रक्त में हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन को लेकर के जाता है समस्त कोशिकाओं में, एंड वृद्धि कारकों को ले जाती है, जितने भी पदार्थ होते हैं वो सभी रक्त के द्वारा ही एक जगह से दूसरे जगह कोशिकाओं में जाता है, तो उपरोक्त दोनों यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, स्टीपल चेज दौड़ यानी पानी बाधा दौड़ की मानक दूरी कितनी होती है? The standard distance of steeplechase race, दोस्तों आप सबको पता है तीन हज़ार मीटर होती है और जिसमें आपका कुल पैंतीस बाधाएं होती हैं। कितनी? पैंतीस, अट्ठाईस बाधा दौड़, हर्डल जंप और सात आपके वाटर जंप होते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, क्रिकेट पिच की चौड़ाई कितनी होती है? दोस्तों जो क्रिकेट पिच होती है उसकी लंबाई होती है बाईस गज यानी बीस दशमलव एक दो मीटर यानी छियासठ से चौहत्तर फीट फीट और चौड़ाई होती है दस फुट, दस फीट यहाँ पे चौड़ाई होती है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? दोस्तों फुटबॉल टीम में जो है कितने खिलाड़ी होते हैं फुटबॉल टीम में? तो फुटबॉल टीम में कुल सोलह खिलाड़ी होते हैं, ग्यारह खेलते हैं और पांच स्थानापन्न होते हैं। ग्यारह खेलते हैं और पांच स्थानापन्न होते हैं, कुल सोलह।
क्वेश्चन नंबर तीस है कि हॉकी खेल में कितने टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कुल खिलाड़ी हैं आपके सोलह और खेलने वाले खिलाड़ी होते हैं ग्यारह और छः, पाँच अतिरिक्त होते हैं। एंड क्वेश्चन नंबर इकतीस है, बास्केटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कुल खिलाड़ी की संख्या बास्केटबॉल में होती है कितनी? बारह होती हैं। कितनी होती हैं? बारह। इसमें से खेलते कितने हैं? तो प्रत्येक टीम में खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या पाँच होती है और सात अतिरिक्त होते हैं, तो सात पाँच बारह। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि हैंडबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? How many players are there in handball? जैसे कि आप जानते हैं प्रत्येक टीम में सात सात खिलाड़ी होते हैं कबड्डी, हैंडबॉल और वाटर पोलो में। तो इसमें कुल खिलाड़ी पूछा हुआ है तो कुल खिलाड़ी होते हैं बारह हैंडबॉल में। अब शायद चौदह हो गया है, लेकिन हैंडबॉल में खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या प्रत्येक टीम में सात और पाँच अतिरिक्त, यानी कि बारह खिलाड़ी होते हैं। बट अब सुनने में आया है कि सात खिलाड़ी होते हैं, सात अतिरिक्त खिलाड़ी चौदह होते हैं। ये बात कितना सही है कमेंट में जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, नेतृत्व एक आचरण संबंधी प्रक्रिया है जो किस पर फोकस करता है? तो नेतृत्व यानी कि leadership is a behavioural process that process on, तो किस पर ये फो, फोकस करता है? जो नेतृत्व जो है ये आचरण संबंधी प्रक्रिया है जो हमेशा निर्धारित लक्ष्यों के प्रति व्यक्तियों और समूहों को प्रेरित करने के लिए फोकस करता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, शारीरिक शिक्षा के किस दर्शन को प्रयोगवाद की संज्ञा दी जाती है? Which philosophy of physical education is called experimentalism? तो दोस्तों प्रयोगवाद की संज्ञा दी जाती है, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रयोग। शारीरिक शिक्षा में उपयोगितावाद यानी प्राग्मेटिज्म को प्रयोगवाद की संज्ञा दी जाती है। तो यहाँ पे उपयोगितावाद आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यूटिलिटेरियनिज्म। ठीक है, तो प्रयोगवाद को हम व्यवहारवाद एंड प्रयोगवाद, उपयोगितावाद, प्राग्मेटिज्म, एक्सपेरिमेंटिज्म, डिओइज्म आदि नामों से जानते हैं। इसकी जो प्रवर्तक हैं जॉन डीवी हैं और इसे यह अनुभव को सफलता की कुंजी मानता है। तो प्रयोगवाद के जनक हैं दर्शन शास्त्र में जॉन डेवी, आदर्शवाद आइडियलिज्म के हैं प्लेटो और यथार्थवाद के हैं अरस्तु एंड प्रकृतिवाद के हैं रूसो।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, अष्टांग योग के प्रथम चार स्वरूप का सही क्रम क्या है? What is the correct comma of the first four form of Ashtanga yoga? तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि महर्षि पतंजलि ने शरीर, मन और आत्मा की शुद्धि के लिए अपने योग सूत्र में आठ चरण बताए हुए हैं अष्टांग योग के अंतर्गत, जो जिसमें यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, ये आठ नियम हैं, जिसमें से प्रथम जो पांच होती हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, ये बहिरंग साधन है। लास्ट के जो तीन होते हैं धारणा, ध्यान, समाधि, वो अतरंग अंतरंग साधन है। तो यहाँ पे प्रथम चार की बात कर रहा है, सीक्वेंस बाई पूछ रहा है, तो यम, नियम, आसन, प्राणायाम का ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का, योग का पितामह किसे कहा जाता है? Who is called the father of yoga? तो आप सबको पता है ये महर्षि पतंजलि हैं योग के पितामह। महर्षि पतंजलि को योग का पितामह कहा जाता है। इनका जन्म जो है गोनिया में हुआ था, पर ये काशी में नागकृप पर बस गए थे। ये जो है, जो महर्षि पतंजलि हैं, ये व्याकरणाचार्य पाणिनि के शिष्य थे, याद रखिएगा। किसके शिष्य थे? पाणिनि के। जीके में क्वेश्चन आ सकता है इसलिए। और भारतीय साहित्य में पतंजलि के लिखे हुए तीन मुख्य ग्रंथ मिलते हैं, उसमें से है योग सूत्र, अष्टाध्यायी पर भाष्य और आयुर्वेद पर ग्रंथ। पतंजलि ने पाणिनि के अष्टाध्यायी पर अपनी टीका लिखी, जिसे हम महाभाष्य के नाम से जाना जानते हैं। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में छत्तीस क्वेश्चंस। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चंस में डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए, हम सब मिलकर उसको सॉल्व करेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए, इससे और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।